2021 की शुरुवात हो चुकी है और गैजट्स की दुनिया में कुछ नए गैजट्स का आगाज होने लगा है लेकिन हाट ड्रोन में उनका एक इन बिल्ट कैमरा होता है जिसकी क्वालिटी कभी तो अच्छी आपको मिल जाती है और ड्रोन आपने ठीक ठाक नहीं लिया तो क्वालिटी भी आपको एमई देखने को मिलेगी तो सोनी इस बात को बहुत अच्छे से समझता है इसलिए वो आपको एक ऐसा कस्टोमाइज ड्रोन अवलेबल कराता है जहाँ पर ड्रोन तो सोनी का रहेगा लेकिन कैमरा आप अपनी पसंद का यूज़ कर सकते हैं यहाँ पर आपको सोनी का कैमरा दिखने को मिल जाएगा लेकिन अगर आप चाहें तो इसमें अधर कैमरा को भी लगा सकते हैं क्योंकि यहाँ पर आपको 3XS Gimbal Stabilization System मिल जाता है जिसे की फोटोग्राफिक करना बहुत आसान हो जाता है लेकिन Corona के इस दौर में Doorbell को लोग चुने से भी डरने लगे हैं तो अगर आपके घर में भी कुछ ऐसा ही हो रहा हो तो इस्तेमाल कर सकते हैं आप इस तरह की की Touchless Doorbell को जिसका इस्तेमाल किया जा सकता है बिना इसे Touch किये ही दूस्तों इसमें आपको एक मैट मिलती है जिसे कि आपको अपने घर के बाहर रख देना होता है और जैसे ही इस पर कोई खड़ा होगा तो ये डोर बेल अपने आप ही रिंग करती है यानि इस डोर मैट पर लिखा होता है कि अगर आप डोर बेल दबाना चाहते हैं तो आप इस पर वस खड़े हो जाए तो कमाल का ये फीचर रहता है जो कि इस डोर बेल को खास बनाता है लेकिन इसमें एक सेवटी क्यामरा भी लगा होता है जिसका इस्तिमाल करके आप ये देख सकते हैं कि आपके घर के बाहर कौन खड़ा है और साथ ही उससे कम्मिकेट भी कर सकत हैं इसमें 2-way audio communication systems भी आपको प्रोवाइट किये होते हैं तो कमाल की इस तरीकी की डोर बेल रहती है जिसके लिए एक लाइक तो मेरे हिसाब से कोरोना की इस दौर में बनता ही है दोस्तों पावर बैकप का घर पर होना काफी ज़दा जरूरी होता है जिसके लिए जनरली हम लोग inverters और generators का इस्तेमाल करते हैं लेकिन अगर आप किसी travel पर जा रहे हैं तो ऐसे में ये साधन आपके लिए available नहीं होते तो अगर आप अपने साथ एक ऐसा portable power station रखना चाहते हैं जिसका इस्तेमाल आप emergency situation में कर सके तो ये gadget आपके बेहत बहती रहेगा दूस्तों इसमे लाइटिंग के लिए इस तरीके का gadget बेहत कमाल कर रहेगा तो इस तरीकी के gadget को आप अगर चाहें तो अपनी कार में लेकर travel कर सकते हैं क्योंकि ये साइट में भी कोई खास बड़ा नहीं होता दोस्तों आजकल लोग घरों की सफाई के लिए कुछ ऐसे robotic gadget का इस्तेमाल करने लगे हैं जिनसे की काम और भी आसान हो जाता है क्योंकि ये gadget भी उनमें से कुछ एक ही होता है क्योंकि ये एक तरीके का ऐसा vacuum cleaner होता है जिसका इस्तेमाल घर की systematic cleaning के लिए किया जा सकता है ये एक fully automated robot होता है यानि कि एक बार इसे आप कमरे में छोड़ देते हैं on करके जिसके बाद घर की ये एकदम systematic cleaning करता है और जैसी इसकी battery down होने लगती है या फिर इसका container भर जाता है तो ये फटाफट आपने charging dock पर जाता है जहां पर ये charging लेता है और अपने container को self empty करता है यानि कि इसमें कुछ भी आपको करने की जरुवत नहीं पड़ेगी तो काफी automated रहता है इस तरीके का gadget जो की future में हो सकता है आपको काफी सारे देखने को मिले जल्दी नमबर 6 GTS 2 दोस्तो अगर आप Amaze Suite की smart watches पसंद करते हैं तो ये watch आपको काफी interesting लगने वाली है दोस्तो इसकी खास बात ये रहती है कि इसकी display काफी size में बढ़ी रहेगी जिससे की view angle काफी जबर जस्त आएगा और look wise भी ये दिखने में बहुत प्यारी लगती है यहां पर आप इस्तिमाल कर पाएंगे इसमें 24-7 heart rate monitoring system दे रखा होता है और साथी sleep quality monitor भी दे रखा होता है जो कि इसे खास बनाता है इसकी battery life लगबग 7 दिनों की होती है यानि कि ये एक कमाल की बात रहेगी कि 7 दिन में आपको सिर्फ एक ही बार इसे charge करना पड़ेगा तो अगर एक ऐसा door होता है जिसका इस्तिमाल आप अपने pet को बाहर निकालने के लिए कर सकते हैं अक्सर ऐसा होता है कि आपके pets वगरा बाहर घुमना चाहते हैं लेकिन आप उन्हें घुमाने के लिए तयार नहीं होते कि कौन जाए gate खोलने तो ऐसी situation में आप उनके लिए privately gate को open कर सक तो इस तरीके का कमाल का gadget रहता है जो कि आपकी मेहनत को बचाता है और कहीं न कहीं आपके pet के मज़े होते हैं बार-बार बाहर जाने को जो उनको मिलेगा तो कैसा लगा है आपको ये gadget बात हमें कमेंट करके जरूर से बताइएगा दोस्तो अगर आप अपने बच्चों को एक ऐसा toy robot देना चाहते हों जो कि उसे थोड़ा सा advance बनाए और उनके अंदर programming skills को develop करें तो ये gadget कुछ-कुछ ऐसा ही होता है देखने में तो ये एकदम normal toy जैसा ही लगता है लेकिन इसमें advance algorithm होते हैं जो कि इसे खास बनाते हैं साथ ये टकराता नहीं है साथी आप अगर चाहें तो इसे प्रोग्राम कर सकते हैं जो कि बच्चों के लिए काफी बैतर रहेगा जिसे कि वो अपने अंदर programming skills को develop कर सकते हैं तो कमाल का इस तरीके काटवाय रहता है जो कि आपके बच्चों के अंदर robotics के प्रति कहीं न कहीं interest ज काफी interesting लगने वाला है ये एक तरीके का ऐसा robotic vacuum cleaner होता है जिसमें कि advanced algorithm में inbuilt होता है जिससे कि आप अपने घर की एकड़म systematic cleaning कर सकते हैं साथ ही इसमें एक छोटा सा camera लगा होता है जिसका इस्तिमाल आप safety purpose कर सकते हैं और अपने mobile phone से ये देख सकते हैं कि आपके घर के अंद रहेगा इस तरीके का gadget जो कि Samsung की तरफ से आपको देखने को मिलेगा नंबर सेकेंड Sony BRAVIA XR A80J 4K TV TV के मामले में Sony BRAVIA का तो कोई खैर जवाब ही नहीं रहा है लेकिन अगर हम बात करें technology की तो Sony BRAVIA में जो technology आपको देखने को मिलती है other brands उसके आसपास भी नहीं होती तो ये sharpness आपको बहुत जबर्जस देखने को मिलती है साथी इसकी sound quality भी कमाल की होती है ये आपको detect करती है कि आप room के किस कोरे में बैठे हैं इसमें sound direct delivery होती है एकदम display से जो कि आपको detect करने के बार direct आपके कानों पर पहुंसती है तो काफी कमाल की technology ये रहेगी साथी इसमें advanced sensors भी लगे होते हैं जो कि lighting conditions के हिसाब से आपकी picture की brightness को खुद बखुद ही adjust कर देते हैं तो ये चीज़ भी बहुत ज़्यादा बैतरीन रहती है Sony BRAVIA में तो अगर आप भी चाहते हैं इस TV की price जानना तो इसके link आपको description box में देखने को मिलेंगे दोस्तो अगर आप अपने घर के लिए एक ऐसा entertainment system चाहते हैं जिसका इस्तेमाल आप अलग-अलग कामों में कर सकें तो ये चीज़ बड़ी ही कमाल की रहती है दोस्तो वैसे तो ये एक तरीके का projector होता है जिसका इस्तेमाल आप movies वगर को enjoy करने में कर सकेंगे लेकिर यहाँ पर आपको Alexa का भी support दे रखा होता है जिससे कि आप इसका इस्तेमाल आप एक music speaker के तौर पर भी कर सकते हैं साथी Alexa होने पर आप इसमें जालतर commands को voice input दे सकते हैं साथी यहाँ पर आपको mobile phone से control भी देखने को मिलते हैं जैसे कि अगर gaming विगर आप कर रहे हैं तो mobile phone से control करने में काफी आसानी रहेगी वहीं इसमें एक छोटी सी battery भी inbuilt होती है जो कि single charge पर आपको तीन घंटों का video playback देती है लेकिन अगर आप सिर्फ इससे music सुनते हैं तो ये playback time आपका लगबग 30 hour का हो जाता है तो कमाल के features के साथ less होने वाला है ये projector जहाँ पर आपको एक छोटी से display भी दे रखी होती है जिससे कि इसे control करना और भी आसान रहता है तो अगर आपको ये gadget पसंद आए हो तो फटाफट मेरे को comment करके जरूर से बताएगा इसके बारे में साथी वीडियो में दिखाएगे किसी भी gadget को अगर आप खरीबना चाहते हैं या फिर इनकी pricing जाना चाहते हैं तो उनके बारे में आपको link description box में देखने को मिल जाएगे आज के इस वीडियो में इतना ही चनल को subscribe करेगा वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना बिलकुन नद बूलेगा नमस्कार दोस्तों चेहिंद